Hello friends, welcome to Sarthi Little Garden. और कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों, आज का मेरा ये वीडियो जीरेनियम के ट्रांसप्लांट पे और उसको Cutting के थ्रू हम कैसे लगा सकते हैं इस पर है। तो चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की। तो दोस्तों ये देखिए, आप देख सकते हैं मेरे पास ये Geranium का एक प्लांट है जिसे मैंने अपने पुराने गमले से निकाल लिया है और अब मैं इसको एक नया पॉट और थोड़ी नई इसकी काट छाट करके इसे एक नया पॉट देने वाली हूँ। तो ये देखिए, ये मैंने पुरानी जो स्टेम थी मेरे पास, ये पौधा है Geranium का, इसको भी निकाल लिया है और इसकी इस तरीके से ब्रांचेज टूट जाती हैं और इनको भी आप दोस्तों नई जगह पर लगा के इनको Cutting के माध्यम से भी आप ग्रो कर सकते हैं इजीली। बहुत ही हार्डी प्लांट होता है दोस्तों ये, इसे कुछ भी ज़्यादा केयर नहीं चाहिए होती है, बस आप Cutting से भी इसको यूँ ही लगा दें तो ये आसानी से लग जाता है। और ये देखिए दोस्तों, कितनी सारी ये जड़ें मैं तोड़ चुकी हूँ इसकी और पूरी ये फैल जाती हैं, रूट बाउंड हो जाता है पॉट में और इसे हटाना बहुत ज़रूरी है पौधे की नई ग्रोथ के लिए, नई फ्लावरिंग उसमें आने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मैं कुदाल की सहायता से ये इसको, इसकी मिट्टी को निकाल रही हूँ क्योंकि बहुत रूट बाउंड हो चुका है, ये झड़ नहीं रही है और सारी तरीके से ये पूरी जकड़ गई है मिट्टी। तो इस तरीके से मैं इसे निकाल रही हूँ। तो ये देखिए कितनी सारी जो ये रूट्स हैं, ये देख रहे हैं आप, इन रूट्स को हमें तोड़ना होगा और हटाना होगा। ये करना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। इस तरीके से मैं इसे हाथ से ही तोड़ रही हूँ दोस्तों। आप चाहें तो कटर का इस्तेमाल कर सकते हैं, कैंची का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने दोस्तों ये 18 इंच का गमला ले लिया है। इतना बड़ा पॉट मैंने अपने इन पौधों की संख्या को लेकर लिया हुआ है। तो अभी मैंने इसमें कुछ भी खाद नहीं डाली हुई है। तो Geranium को दोस्तों आप छोटे से छोटे और बड़े से बड़े गमले में लगा सकते हैं। डिपेंड करता है कि आप जितने ज़्यादा Cutting या पौधों को लगा रहे हैं उस हिसाब से आपको गमले का साइज़ बड़ा और छोटा रखना चाहिए। तो अगर आप सिंगल एक Cutting लगा रहे हैं तो आप पाँच इंच के गमले से स्टार्ट करके उसे मेरी तरह इतने बड़े गमले में भी आप लगा सकते हैं। तो बहुत ही हार्डी प्लांट होता है Geranium, इसे ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी अभी क्योंकि इसमें ऑलरेडी जो जड़ें हैं वो निकली हुई हैं। और ये देखिए, ये इस तरीके की जो Cutting है इसको आप सिंगल पाँच इंच के गमले में भी आसानी से लगा सकते हैं।
तो दोस्तों, मुझे Geranium को बहुत सारे आ, संख्या में लगाना पसंद है क्योंकि जब इसमें फ्लावरिंग होती है तो नंबर ऑफ़ फ्लावर्स हमें बहुत ज़्यादा मिलते हैं। तो बस दोस्तों, आपको इस Cutting को बस यूँ ही मिट्टी में डाल के लगा देना है, ये आसानी से लग जाएगी। लेकिन अगर आप चाहते हैं इसमें रूट्स जल्दी आएँ तो आप इसे इस Cutting को दो तीन दिन पानी में भिगो कर रख सकते हैं। आप कुछ दिन के बाद देखेंगे उसमें रूट्स अपने आप डेवलप हो जाएंगी। इसमें मैं थोड़ा सा पानी दे दूँगी और इसे फुल सनलाइट में रखूँगी। अभी ये बिल्कुल भी मुरझाएंगी नहीं इसकी पत्तियाँ, क्योंकि मैंने इसे जड़ समेत इसमें लगाया है। इसका कलर दोस्तों रेड है और इसमें अदर कलर भी हैं और ये कुछ वाइट कलर के मेरे Geranium हैं। दोस्तों, अब मैं इसे धूप में ले आई हूँ और कुछ दिन के बाद इसकी हालत कुछ इस तरीके की है। दोस्तों, आप इसे फुल सनलाइट में रखिए और गोबर की खाद इसे ज़रूर दीजिएगा दोस्तों, और आप इसे पानी इसकी मिट्टी सूखने पर ही दीजिएगा। तो होप करती हूँ फ्रेंड्स आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिए, अपने कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको मैं और किस किस टॉपिक पर वीडियो दूं, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।